हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल STUDY NIKETAN पर। आज है 7 सितंबर 2021, तो देखेंगे आज के बेस्ट करंट अफेयर। पहला आर्टिकल है International Day of Charity. ये प्रत्येक वर्ष 5 सितंबर को मनाया जाता है जी, International Day of Charity. ठीक है, इसे यूएन द्वारा, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा डिक्लेयर किया गया था 2012 में पहली बार। ठीक है, और तब से ये 5 सितंबर को मनाया जा रहा है जी, International Day of Charity. वैसे बता दूं कि 5 सितंबर को हम लोग टीचर डे भी मनाते हैं, लेकिन वर्ल्ड टीचर डे की बात आएगी तो वो 5 अक्टूबर को मनाते हैं जी। 5 सितंबर इसलिए चुना गया है काहे के लिए, International Day of Charity के लिए, क्योंकि इसी दिन डेथ एनिवर्सरी है मदर टेरेसा के, जिनको आप जानते हैं, उनको 1979 में नोबेल पीस प्राइज से नवाजा गया था for work undertaken in the struggle to overcome poverty and distress which also constitute a threat to peace. आप इनका एक फ़ोटो देखें। अगला आर्टिकल है a rude life the memoir. तो ये एक किताब है जी, वीर संघवी जी के अगर आपने नाम सुना है, ये बहुत ही आ, आ, अच्छा जर्नलिस्ट रहे हैं। इन्होंने एक किताब लिखा है, उसका नाम दिया है a rude life the memoir. Actually इस किताब के अंतर्गत वो बताना ये चाहते हैं, कुछ किस्से कहानियाँ शेयर करते हैं अपने पर्सनल लाइफ के बारे में, stories of celebrities, politicians, middleman के बारे में, ठीक है, एक्टर एक्ट्रेस के बारे में। आपको फ़ोटो का वो लुक दिख रहा होगा। अगला आर्टिकल है PhonePe Pulse से जी। तो फ़ोन पे ने एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम दिया है PhonePe Pulse. तो ये प्लस जो है इंडिया के पहला interactive platform with data insight and trend on digital payments. ठीक है, इसके अंतर्गत more than 2000 crore digital transaction किया जाएगा by customer on an interactive map of India. CEO हैं समीर निगम फ़ोनपे के। Life Insurance Corporation of India LIC है अगला आर्टिकल जी। तो इन्होंने 3.9% स्टेक ले लिया है बैंक ऑफ इंडिया का थ्रू ओपन मार्केट एक्विजिशन। ठीक है, इसके साथ ही अब 7.05% का एक्विजिशन हो चुका है जी LIC का बैंक ऑफ इंडिया पर। LIC का पहले से इनके पास 3.17% का स्टेक था। अब चूंकि सेबी का गाइडलाइन है, सेबी को जानते हैं आप कि 5% से ज़्यादा शेयर अगर किसी लिस्टेड कंपनी का लेते हैं तो आपको इसको बताना पड़ता है सेबी को। ठीक है, अब बैंक ऑफ इंडिया के बारे में जानिए। 7 सितंबर 1906 को इसका फाउंडेशन हुआ था, मुंबई में हेडक्वार्टर है। अतनु कुमार दास इसके एमडी और सीईओ हैं जी, सीएमडी कहिए। LIC के बारे में जानते हैं, मुंबई में हेडक्वार्टर है, 1 सितंबर 1956 को ये बना था। एम आर कुमार इसके चेयरमैन है जी। ठीक है, तो ये दोनों इंस्टीट्यूशन के बारे में आपको बताना चाहिए। अगला आर्टिकल है Financial Stability and Development Council. तो Union Minister for Finance and Corporate Affair जो श्रीमती निर्मला सीतारमन जी हैं, उन्होंने चेयर्ड किया 24वीं मीटिंग इसका एफएसडीसी का। एफएसडीसी यानी Financial Stability and Development Council का। फाइनेंस मिनिस्टर चेयर करते हैं एफएसडीसी का और एफएसडीसी के सब कमेटी को चेयर करते हैं आरबीआई के गवर्नर, फोटो में दिखे। आरबीआई की बात आई है तो हेडक्वार्टर मुंबई में, एस्टेब्लिशमेंट 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में हुआ था। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत ये आता है जी। और शक्तिकांत दास जो कि 25वें गवर्नर हैं आरबीआई के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आर्टिकल है सिम्बेक्स, नाम से समझ में आ गया होगा, सिंगापुर और इंडिया के बीच मैरीटाइम बायलेटरल एक्सरसाइज है जी, जिसका नाम सिम्बेक्स दिया है। सिम्बेक्स का पूरा नाम आपको समझ में आ रहा होगा ना, Singapore India maritime bilateral exercise. और ये, अ, 2 सितंबर से 4 सितंबर के बीच में एक्सरसाइज किया गया जी। कहाँ किया गया? साउथ चाइना सी में किया गया। इंडियन नेवी ने रिप्रेजेंट किया अपना, अ, I N S Ranvijay. ये एक guided missile destroyer I N S है जी, ठीक है। और सीप बोर्न हेलीकॉप्टर भी आपको दिख रहा होगा फोटो में। एक्सरसाइज आपको याद होना चाहिए। सिंगापुर के कैपिटल सिंगापुर सिटी है। सिम्बेक्स इंडिया और सिंगापुर के बीच में मैरीटाइम एक्सरसाइज है जी। अगला आर्टिकल है the India plastic pact. India ने इंडिया, अ, एशिया का पहला कंट्री बन गया है to launch a plastic pact, a new platform to promote a circular system for plastics. ये पैक्ट जो है, ये प्लेटफॉर्म है जो लॉन्च किया गया है 3 सितंबर 2021 को by the British high commissioner to India. उनका नाम अलेक्जेंडर एलिस है। 16वें सस्टेनेबिलिटी समिट, अ, का होस्ट किया गया है जी C I I, confederation of Indian industries. ठीक है, इस न्यू प्लेटफॉर्म जो कि जिसका नाम इंडियन, अ, India Plastic Pact है, एक ज्वाइंट एफर्ट है world wide fund for natural India और सी आई आई के साथ जी, यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। अगला आर्टिकल है know your right and claim them, a guide for youth. एक किताब है जिसका, अ, लेखिका है एंजेलिना जोली, आप इनको जानते हैं, फोटो में देखिए, ये, अ, हॉलीवुड के एक्ट्रेस हैं जी। सा-, अ, ये एक्चुअली इनके साथ अमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट के lawyer, a, Geraldine we Brun QC भी साथ में लिखे हैं जी, ठीक है ना, एंजेलिना जोली के साथ। तो दो लोग मिलकर के इस किताब को लिखे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल देखेंगे। अगला आर्टिकल, अ, रिलेटेड है जी Dutch Grand Prix 2021 से। तो मैं बता दूं कि मैक्स वेस्टरपन जो कि रेडबुल के ड्राइवर हैं, नीदरलैंड से हैं, आप इनका कंट्री भी याद रखेंगे, रेडबुल चलाते हैं, नीदरलैंड के रहने वाले हैं, ने formula one Dutch grand prix 2021 जीता है जी। लुइस हैमिल्टन जो कि मर्सिडीज के ड्राइवर हैं और ग्रेट ब्रिटेन के हैं, आप जानते हैं इनको, ये सेकेंड स्थान पे आए हैं, जबकि वाल्टेरी बोटास भी मर्सिडीज के ड्राइवर हैं और फिनलैंड के हैं, वो थर्ड पे आए हैं जी। ठीक है, चलिए, तो आपको इतनी जानकारी मिल गई इनके बारे में। अब हम रिवीजन कर लेते हैं फटाफट जी Tokyo Paralympics का।
गोल्ड जो पांच जीते हैं उनका नाम आप एकदम याद कर लीजिए। अवानी लेखारा जीते हैं शूटिंग में, सुमित अंतिल एथलेटिक्स में जीते हैं, शूटिंग में मनीष नरवाल जीते हैं, बैडमिंटन में प्रमोद भगत जीते हैं और बैडमिंटन में ही कृष्णा नागर जीते हैं जी। अब silver medal, silver medal Bhavina Patel जीते हैं, निषाद कुमार जीते हैं, योगेश कथुनिया जीते हैं, देवेंद्र झाझरिया जीते हैं, मरियप्पन थंगावेलू जीते हैं, प्रवीण कुमार जीते हैं, सिंहराज अधाना जीते हैं और एक और है सुहास लालखेरा यतराज जीते हैं जी। ठीक है, अब ब्रॉन्ज मेडल सुंदर सिंह गुज्जर जीते हैं, सिंहराज अधाना जीते हैं, शरद कुमार जीते हैं, साथ में अवानी लेखारा भी जीते, हरविंदर सिंह जीते और मनोज सरकार जीते हैं जी। तो ये हमने आज बता दिया आपको गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल के विजेताओं के नाम। ठीक है, अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बियरर के नाम टाइप करके बताइए। अब मुझे दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।